आउटर रिंग रोड के आसपास एक और मनीहारम बन रहा है। तेलंगाना के मंत्री केटीआर ने रंगारेड्डी जिले के नानकरामगुड़ा में सोलार रूफ साइकिल ट्रैक की आधारशिला रखी और भूमि पूजा की। पहले चरण में कुल 23 किलोमीटर लंबे सोलार रूफ साइकिल ट्रैक का निर्माण किया जाएगा। बताया गया है कि 16 मेगावाट बिजली पैदा करने के लिए इस ट्रैक का निर्माण सोलार रूफ से किया जाएगा। ऐसा लगता है कि एचएमडीए ने 2023 की गर्मियों तक सोलर रूफ साइकिल ट्रैक उपलब्ध कराने की योजना तैयार की है। नानक रामगुड़ा से टीएसपीएस तक 8.5 किलोमीटर, नरसिंगी से कोल्लूर तक 14.5 किलोमीटर का निर्माण सर्विस रोड के दोनों ओर आईटी कर्मचारियों को ध्यान में रखकर किया जाएगा। बाद में यह ट्रैक किश्तों में उपलब्ध होगा। सामान्य साइकिल ट्रैक के विपरीत इसे आधुनिक सुविधाओं के साथ विकसित किया जा रहा है। एचएमडीए के अधिकारियों ने हाल ही में दक्षिण कोरिया के डेजॉन और सेजोंग शहरों के बीच आधुनिक सुविधाओं के साथ 32 किलोमीटर साइकिल ट्रैक का निरीक्षण किया। इसी प्रकार शहर के बाहरी रिंग रोड के दोनों ओर सोलार रूफ साइकिल ट्रैक स्थापित किया जा रहा है। एचएमडीए ने खुलासा किया है कि यह ट्रैक 4.5 मीटर चौड़ा होगा। टीपीसीसी प्रमुख रेवंत रेड्डी ने कहा है कि राहुल गांधी देशवासियों की आज़ादी के लिए पदयात्रा करेंगे। रेवंत रेड्डी ने आरोप लगाया है कि राहुल गांधी लोगों के स्वाभिमान को बनाए रखने के लिए यात्रा पर जाएंगे। अगर कांग्रेस नेता लोगों की समस्याओं के बारे में बात करते हैं तो प्रधानमंत्री मोदी और अमित शाह डरते हैं। आज से शुरू हुई तेलंगाना विधानसभा की बैठक को इस महीने की 12 तारीख तक के लिए टाल दिया गया है। विधानसभा के शुरू होने के बाद अध्यक्ष पोचाराम श्रीनिवास रेड्डी ने पूर्व विधायक मल्लू स्वराजम और परिपति जनार्दन रेड्डी को श्रद्धांजलि अर्पित की गई। उन्होंने दो मिनट का मौन रखा। मल्लू स्वराज्यम और परिपति जनार्दन रेड्डी को विधान परिषद में भी श्रद्धांजलि अर्पित की गई। शोक प्रस्ताव के बाद तेलंगाना विधानसभा की बैठकें इस महीने की 12 तारीख तक स्थगित कर दी गई। गणेश विसर्जन के मद्देनजर इस माह की 12 तारीख से 2-3 दिन तक बैठक होने की संभावना है। बीएससी के निर्देशन के आधार पर इस महीने की 12, 13 और 14 तारीख को भी बैठक चलने की संभावना है। इसके बावजूद इस महीने की 7 तारीख से कश्मीर से शुरू होने वाली कांग्रेस नेता राहुल गांधी की भारत यात्रा के बैकग्राउंड में कांग्रेस के विधायक उपलब्ध होने की कोई संभावना नहीं दिख रही है।
धर्मस्व मंत्री इंद्रकरण रेड्डी ने खैरताबाद में श्री पंचमुखी महालक्ष्मी गणपति के दर्शन कर विशेष पूजा की। इंद्रकरण रेड्डी ने पर्यावरण संरक्षण के हिस्से के रूप में पहली बार मिट्टी से खैरताबाद गणेश प्रतिमा बनाने के लिए उत्सव समिति के सदस्यों को धन्यवाद दिया। उनका कहना है कि मिट्टी और गाय के गोबर से गणपति बनाना पर्यावरण के लिए बहुत अच्छा है। तेलंगाना प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने भी राज्य भर में विनायक की मिट्टी की मूर्तियों का वितरण किया है। तेलंगाना प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने भी राज्य भर में विनायक की मिट्टी की मूर्तियों का वितरण किया है। उन्होंने कहा है कि सीएम केसीआर के आदेश के तहत विसर्जन की व्यापक व्यवस्था की जा रही है। मंत्री ने कहा है कि सभी विभागों के समन्वय और जनता के सहयोग से गणेश उत्सव बिना किसी परेशानी के शांतिपूर्ण ढंग से संपन्न हो रहा है। बाग अंबरपेट संभाग के महाकाली मंदिर में महाकाली यंग मैन एसोसिएशन के तत्वावधान में भगवान गणेश की विशेष पूजा की गई। अंबरपेट विधायक कालेरू वेंकटेश, पूर्व सांसद वी हनुमंत राव और विभिन्न दलों के नेताओं ने गणेश के दर्शन किए और विशेष पूजा की। महाकाली यंग मेंस एसोसिएशन के आयोजक राजेश गौड़ ने कहा है कि गणेश पूजन के 48 वर्ष पूरे होने पर एसोसिएशन के सदस्य गरीबों के लिए अन्नदान कार्यक्रम आयोजित कर रहे हैं। विधायक कालेरू वेंकटेश ने कामना की है कि गणेश की कृपा से सभी लोग स्वस्थ रहे। सिकंदराबाद कुकड़पल्ली विधायक माधवरम कृष्ण राव ने कहा है कि तेलंगाना सरकार सभी योग्य लोगों को पेंशन प्रदान करके कल्याणकारी कार्यक्रमों को आगे बढ़ा रही है। विधायक ने कुकड़पल्ली अंतर्गत ओल्ड बोइनपल्ली संभाग में लाभार्थियों को तेरह नव स्वीकृत पेंशन सौंपी। एमएलसी नवीन कुमार ने स्थानीय नगर सेवक मुद्दाम नरसिम्हा यादव के साथ माधवरम कृष्ण राव लाभार्थियों को पेंशन वितरित की। विधायक ने स्पष्ट किया कि सरकार सभी पात्र लोगों को पेंशन देकर वृद्ध, अविवाहित महिलाओं और विकलांग लोगों की मदद कर रही है। उन्होंने कहा है कि तेलंगाना सरकार कुक्कड़पल्ली निर्वाचन क्षेत्र के करीब तीस हजार लोगों को पेंशन देकर अपना सहयोग देगी। उन्होंने कहा है कि तेलंगाना सरकार पिछली सरकारों के विपरीत कल्याणकारी विकास कार्यक्रमों में लोगों पर अमिट छाप छोड़ेगी।
మన కూకట్పల్లి నియోజకవర్గము అభివృద్ధి దాత సంక్షేమ పదాలు సంక్షేమ పథకాలలో ముందంజలో ఉంటూ డివిజన్ సీనియర్ నాయకుల తరఫున డివిజన్ కార్యకర్తల తరఫున డివిజన్ సిబ్బంది తరఫున మరియు వర్కుల తరఫున అందరికీ ఇస్తారన్న.
पार्षद सबीहा गौसुद्दीन ने कुकड़पल्ली निर्वाचन क्षेत्र के अल्लापुर मंडल के अंतर्गत रामाराव नगर का दौरा किया। मेडचल जिला अल्पसंख्यक अध्यक्ष मोहम्मद गौसुद्दीन के साथ नाले का कार्यों का निरीक्षण किया। गणेश विसर्जन के दौरान भी सफाई कर्मियों के साथ चूने के तालाब पर नजर रखी गई। जीएचएमसी के अधिकारी डॉक्टर वेंकटरमन मुरलीधर रेड्डी, रैंकी हरिकृष्णा कृष्णा रेड्डी, डिवीजन को कोऑर्डिनेटर वीरा रेड्डी, कुकड़पल्ली निर्वाचन क्षेत्र बीसी सेल के अध्यक्ष नागुला सत्यम, जबियुद्दीन जाहिद शरीफ बाबा, ज्ञानेश्वर इस्माइल, रविंदर रेड्डी, योगी राजू लक्ष्मी ने इस कार्यक्रम में भाग लिया। गोशामहल विधायक राजा सिंह की पत्नी उषा बाई ने जमानत के लिए हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाया। पुलिस ने राजा सिंह को पिछले महीने की 25 तारीख को पीडी एक्ट के तहत गिरफ्तार किया गया था। इसे चुनौती देते हुए उन्होंने याचिका दायर की थी। उन्होंने दावा किया है कि संविधान के अनुच्छेद 14 और 21 के खिलाफ 26 अगस्त को राजा सिंह को अवैध रूप से हिरासत में लिया गया था। आरोप है कि पिछले महीने की 26 तारीख कानून व्यवस्था बिगड़ने के आरोप में जियो सोलह के तहत राजा सिंह के खिलाफ पीडी एक्ट लगाते हुए उन्हें गिरफ्तार किया गया था। राजा सिंह को गिरफ्तार करने से पहले पुलिस ने सुप्रीम कोर्ट के दिशा निर्देश के अनुसार सीआरपीसी की धारा 41 ए के प्रावधान और 7 साल से कम सजा वाले मामलों में 41 ए नोटिस के प्रावधान का उल्लंघन किया। यह बताया गया है कि निचली अदालत राजा सिंह को रिमांड पर भेजने के लिए तैयार नहीं थी क्योंकि उसे इस तरह का नोटिस दिए बिना गिरफ्तार कर लिया गया था। यह पता चला है कि कुछ लोगों को संतुष्ट करने के लिए पुलिस ने राजा सिंह को अवैध रूप से गिरफ्तार किया था। फिल्मों में कथित रूप से अवैध रूप से निवेश करने वाली एमएलसी कल्वकुंटला कविता के खिलाफ कांग्रेस नेता बक्का जुडसन ने ईडी से शिकायत की है। बक्का जुडसन ने ईडी को दी शिकायत में कहा है कि एमएलसी कविता ने विजय देवरकोंडा स्टारर लिंगर में निवेश किया है। बक्का जुडसन ने आरोप लगाया है कि एमएलसी कविता ने काले धन को सफेद धन में बदलने के लिए लिंगर फिल्म में निवेश किया था। जुडसन ने ईडी से इसकी जांच करने और आरोपियों के खिलाफ कार्रवाई करने को कहा। एमडी सज्जनार ने आरटीसी में नए बदलाव की शुरुआत की। सज्जनार आरटीसी में रोजाना एक बदलाव लाकर और यात्रियों के करीब पहुंचकर आरटीसी को विकास के पथ पर ले जा रहे हैं। एमडी सज्जनार ने हैदराबाद काचीगुड़ा बस टर्मिनल पर आरटीसी ईडी यादगिरी और हैदराबाद के क्षेत्रीय प्रबंधक राजेंद्र प्रसाद की देखरेख में आयोजित काचीगुड़ा और बरकतपुरा डिपो के कर्मचारियों के लिए प्रशिक्षण शिविर का उद्घाटन किया।
एमडी सज्जनार ने कहा है कि तेलंगाना राज्य के सभी आरटीसी डिपो में ये प्रशिक्षण शिविर शुरू हो गए हैं और यह शिविर एक महीने तक चलेंगे। उन्होंने कहा है कि एक खंड में कंपनी के विकास, यात्रियों को दी जाने वाली सुविधाओं और उन्हें दी जाने वाली चुनौतियों के बारे में होगा और दूसरे खंड में अनुभवी प्रशिक्षकों के साथ कैरियर और व्यक्तिगत वित्तीय विकास विषयों को पढ़ाया जाएगा। सज्जनार ने कहा है कि कंपनी में काम करने वाले गरीब पचास हजार लोग इस प्रशिक्षण शिविर में हिस्सा लेंगे, जो एक बड़ी बदलाव की पहल है। धीरे धीरे लाल मंजिल कॉलोनी धीरे धीरे काल के गर्भ में समाता जा रहा है। सरकार ने इस कॉलोनी को निम्स को सौंपने के लिए नोटिस जारी किया है, जहां कई बड़ी हस्तियां रहती है। निवासियों को तत्काल खाली करने के लिए दो दिन से नोटिस भेजा गया है। एनआईएमएस ने राष्ट्रमंडल के भीतर कॉलोनी के एक हिस्से का इस्तेमाल किया। सरकार ने बत्तीस एकड़ जमीन देने का फैसला किया है।
जवाहर नगर के उप महापौर रेड्डी शेट्टी श्रीनिवास ने भूमिगत जल निकासी कार्यों का उद्घाटन किया। यह कार्यक्रम जवाहर नगर निगम अंतर्गत आठवें डिवीजन कृष्णा नगर कॉलोनी में चार लाख रुपए के यूजीडी फंड निर्माण किया गया।
इस अवसर पर उप महापौर ने कहा है कि लगभग चार लाख समन्वय निधि से भूमिगत जल निकासी का काम शुरू किया गया है। उन्होंने कहा है कि छह, सात और इक्कीस संभागों से आने वाली सीवेज की समस्या का चरणबद्ध तरीके से समाधान किया जाएगा और लगभग चालीस लाख की लागत से इस समस्या का स्थायी समाधान किया जाएगा। इस कार्यक्रम में कॉलोनी अध्यक्ष कुमार जुला, वेंकटेश, श्रीमन श्रीनाथ और कॉलोनी के कई निवासियों ने भाग लिया।
बजरंग दल के संयोजक शिवा रामलू ने कहा है कि तेलंगाना में हिंदुओं को सरकारी दमन नीति का सामना करना पड़ रहा है और यहाँ के हिंदू आज अपना त्योहार मनाने के लिए भी आज़ाद नहीं है।
भाग्यनगर गणेश उत्सव समिति के पदाधिकारियों और अन्य नेताओं को गिरफ्तार किए जाने और पुलिस द्वारा अवैध रूप से मामले दर्ज करने का आरोप लगाया। उन्होंने आरोप लगाया कि सरकार गणेश निमज्जन के लिए व्यवस्था न कर हिंदुओं के धार्मिक अधिकारों का हनन कर रही है। खुलासा हुआ है कि अगर विसर्जन के सारे इंतजाम नहीं किए गए तो पूरे तेलंगाना में आंदोलन किया जाएगा।
देश में कोरोना की गंभीरता कम हुई है। नए पंजीकृत मामलों की संख्या धीरे धीरे कम हो रही है। पिछले 24 घंटों में 4,417 नए पॉजिटिव मामले सामने आए हैं। वहीं 6,032 लोग कोरोना से ठीक हुए हैं। बाईस लोगों की मौत हुई। देश में फिलहाल बावन हजार तीन सौ छत्तीस एक्टिव केस है।
ताज़ा मामलों के साथ अब तक कोरोना से प्रभावित लोगों की संख्या चार करोड़ चौंतीस लाख छियासठ हजार आठ सौ बासठ पहुंच गई है। अब तक चार करोड़ अड़तीस लाख छियासी हजार चार सौ छियानवे लोग कोरोना से ठीक हो चुके हैं। महामारी के कारण अब तक पाँच लाख अट्ठाईस हजार तीस लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। वर्तमान में देश में दैनिक सकारात्मक दर एक दशमलव बीस प्रतिशत, स्वस्थ होने की दर अट्ठानवे दशमलव उनहत्तर प्रतिशत, मृत्यु दर एक दशमलव उन्नीस प्रतिशत और सक्रिय दर शून्य दशमलव बारह प्रतिशत है। अब तक दो करोड़ तेरह लाख बहत्तर हजार अड़सठ छः सौ पंद्रह कोरोना वैक्सीन की डोज बांटी जा चुकी है। कल उन्नीस लाख तिरानवे हजार छः सौ सत्तर लोगों को टीका लगाया गया था।